So hi guys, welcome back to my YouTube channel Set Time Bound Goal. This is your Sandeep भैया। और uh, अभी जो पॉइंट है that is very much important, pretty much important for spot round. कहा जाता है कि सब्र का फल मीठा होता है, तो वही सब्र वाली बात आ गई है उन बच्चों के लिए जिनकी रैंक अच्छी थी और जिन लोगों ने प्राइवेट कॉलेज में सीएससी वगैरह नहीं लिया और कोर का इंतजार किया कि मुझे आईआईटी, केएनआईटी और बीआईटी में अगर कोर मिल जाए, इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल या सिविल मिल जाए तो भी मैं एडमिशन लेने के लिए तैयार हूँ। अब उनका घड़ी आ चुका है। सबसे ज्यादा गवर्नमेंट कॉलेजेस AKTU में पार्टिसिपेट कर रहे हैं पूरे यूपी में। यूपी में जितनी भी स्पॉट काउंसलिंग्स हो रही थी, हालाँकि <clears throat> ट्रिपल एम यू टी में भी सेकेंड राउंड के स्पॉट का डेट आ चुका है और उसमें भी काफी अच्छी खासी मात्रा में सीटें खाली हैं। मतलब मान के चलो 50-60 सीट अभी भी खाली है और आराम से तुम्हारा वहां पे भी 3-4 लाख 5 लाख तक एडमिशन होने की संभावना है। बट मुद्दा ये है कि अभी AKTU की वैकेंसी लिस्ट आई है कि कितनी वैकेंसीज खाली हैं। spot round हमेशा से महत्वपूर्ण रहा है क्योंकि जो आईआईटी लखनऊ पिछले साल नॉर्मल राउंड में 1 लाख के अंदर बंद हो गई थी, वही 5 लाख तक एडमिशन दिया स्पॉट में। तो तुम देख सकते हो कितना बड़ा वेरिएशन है, ये बहुत बड़ा वेरिएशन है जो कि स्पॉट में खत्म हो जाता है। लेकिन मसले की बात एक और भी है जो मैं तुमसे शेयर करूंगा, लेकिन तुम्हें अगर बुरा लगे तो मुझे माफ करना। इसमें बुरा लगने वाली बात नहीं है, सोचने वाली बात है कि ऐसा क्यों हो रहा है आखिर, ठीक है। तो आखिर पहले अपन लोग ये देखते हैं कि कितनी वैकेंसीज खाली हैं। हालांकि इस बात पे किसी ने अब तक विचार नहीं रखा है, जो कि मैं तुमसे रखना चाहता हूँ। तुम यहाँ पे वैकेंसी देखो, वैकेंसी लिस्ट निकली, वैकेंसी लिस्ट निकली, उसमें साफ-साफ क्या लिखा हुआ है कि होम स्टेट के लिए है और कुछ सीटें होम स्टेट के लिए हैं और कुछ सीटें ओपन स्टेट के लिए हैं। चलो ठीक बात है, ये तो होना भी चाहिए। लेकिन जो कुछ सीटें हैं वो ईडब्ल्यूएस के लिए अभी भी रिजर्व है। हालांकि इनके मैनुअल में दिया हुआ था कि जितनी भी सीट्स होंगी, जितने भी स्पॉट की सीटें होंगी, वो सारी की सारी क्या हो जाएंगी, स्पॉट की सारी की सारी सीटें क्या हो जाएंगी, ओपन हो जाएंगी, ओपन कैटेगरी में हो जाएंगी। मतलब जो एससी का रिजर्वेशन था उसको भी ओपन कर दिया गया, जो ओबीसी का रिजर्वेशन था उसको भी ओपन कर दिया गया, ठीक है। लेकिन जो ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन था इसको ओपन नहीं किया गया है, इसको ईडब्ल्यूएस में भी रखा गया है, ईडब्ल्यूएस में ही रखा गया है। सिर्फ यहीं पे ऐसा होता है, जोसा में ऐसा नहीं होता है। जोसा के स्पॉट में जो सी, जोसा का स्पॉट जो मतलब होता है, जो सी सैब है, सी सैब, उसमें सबका अपना अपना कैटेगरी रहता है। तो जो प्रॉब्लम होती है यहीं पे हुई है। हालांकि C S, C S J M U ने भी ऐसा ही किया है। हालांकि ये चीज ट्रिपल एम यू टी में ना देखने को मिले, बट ऐसा यहाँ पे है कि, अ, अ, सिर्फ ईडब्ल्यूएस का कोटा रखा गया है। आई डोंट नो व्हाई, बाकी लोगों का कोटा खत्म हो चुका है, but that is a different thing. अपन लोग क्या बात करने आए पहले इसके बारे में जानकारी लेते हैं।
ठीक है, <clears throat> कितने लोग को सही लगा ये चीज बताएँगे कमेंट बॉक्स में। एक किसी कंट्रोवर्सी का पार्ट नहीं बनना चाहिए और मैं किसी कंट्रोवर्सी के लिए नहीं बता रहा हूँ, आई एम जस्ट ट्रैकिंग। इस ईयर तुम यकीन नहीं मानोगे, इस बार भी आईआईटी लखनऊ में होम स्टेट के लिए डेढ़ सौ सीटें खाली हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए सत्रह सीट खाली हैं। जितने भी ईडब्ल्यूएस भाई हैं उनसे तो मैं कहूँगा आपका मौज है और तुम लोग जरूर पार्टिसिपेट करो अगर तुम्हें कोई भी अब तक कॉलेज नहीं मिला है तो, ठीक है। डेफिनेटली तुम्हारे लिए बहुत सारी सीट्स रिजर्व हैं, इसलिए इस राउंड में एससी तुम हो और आराम से हाई रैंक तक तुम्हारा एडमिशन होगा, ठीक है, ऐसा समझ लो, ठीक है। मतलब एससी वालों का जैसे होता है ना कि पाँच लाख रैंक तक एडमिशन हो जाता है, अनएक्सपेक्टेड कट ऑफ चली जाती है, वैसे इस राउंड में आपकी कट ऑफ अनएक्सपेक्टेड जाने वाली है, क्योंकि भाई ईडब्ल्यूएस होना भी वरदान है यूपी में अब, ठीक है। चलो, जिन लोगों ने ईडब्ल्यूएस नहीं लगाया था उनको इस बात का बड़ा दुख रहा होगा। और तुम अगर देखो तो BIT में सीट्स अगर हम लोग देखें ना, तो BIT में सिविल में, ध्यान से सुनते रहो, बहुत बढ़िया चलेगा मामला, अट्ठाईस सीटें खाली हैं। देखने के बाद तुम खुद मोटिवेट हो जाओगे वीडियो और तुम खुद बोलोगे भैया मेरा कराओ, ठीक है। चलो हम लोग बात करते चलते हैं। BIT में अट्ठाईस सीटें खाली हैं, BIT झांसी में सिविल की, इलेक्ट्रिकल की ग्यारह सीटें खाली हैं, BIT में कम खाली है हालाँकि, लेकिन सबसे ज्यादा सीट जो खाली है वो आईआईटी लखनऊ में है, और मैकेनिकल में तीस सीटें खाली हैं, तो फिर भी ये भी बहुत अच्छी खासी सीट्स हैं, ठीक है। सत्तर अस्सी सीट BIT में हो गई तो एक कम नहीं है। उसी तरीके से अगर मैं AITH की बात करूँ तो AITH के कंप्यूटर की एक भी सीट नहीं बची है, लेकिन सीधा सीधा तीस सीट, उनतीस सीट खाली है हैंडीकैप्ड वालों का केमिकल का। आईआईसीटी भदोही में कम सीटें खाली बची हैं, ओपन में सिर्फ तीन सीटें खाली बची हैं, बाकी की सीटें भर गई हैं। और हैंडलूम टेक्नोलॉजी में इक्कीस सीट खाली बची है, एक जीएफटीआई है, वस्त्र मंत्रालय ने स्टार्ट किया था, इक्कीस सीट खाली करी है। अब चलो मैं तुम्हें कट ऑफ भी बताते चलता हूँ। देखो BIT जो है चार लाख तक एडमिशन ले सकता है, ठीक है। आईआईसीटी भदोही और हैंडलूम टेक्नोलॉजी मान के चलो छह से आठ लाख तक एडमिशन लेने की संभावना रखते हैं, ठीक है। आईआईटी लखनऊ में तुम देखोगे, अगर तुम आईआईटी लखनऊ में सीट्स देखो तो आईआईटी लखनऊ में सिविल की थर्टी नाइन सीट्स खाली हैं और इलेक्ट्रिकल की ट्वेंटी थ्री सीट्स खाली हैं। इलेक्ट्रिकल बहुत मतलब सही ब्रांच है, ठीक है। और मैकेनिकल की फोर्टी टू सीट्स खाली हैं। अगर तुम इसमें बात करो तो यहाँ पे आराम से तीन लाख तक एडमिशन होने की इस बार भी संभावना है। अच्छा एक बात और, एफ डब्ल्यू सीट्स भी खाली हैं, और किसकी खाली हैं? मैकेनिकल की आईआईटी में खाली है और केमिकल की भी आईआईटी में खाली है। मतलब इनके एफ डब्ल्यू वाले बच्चे भी छोड़ के भाग गए। अब उसका रीजन हो सकता है एच बी टी यू, उसका रीजन हो सकता है ट्रिपल एम यू टी, इवन अगर सी एस जे एम यू में सी एस सी मिल रहा हो तो हो सकता है वो लोग छोड़ के भाग गए होंगे, या किसी प्राइवेट में अच्छा मिल गया होगा तो छोड़ के भाग गए होंगे। अगर उसी तरीके से मैं के एन आई टी सुल्तानपुर की बात करूं तो ये भी 4 लाख तक एडमिशन दे सकता है, 4 लाख तक किसी न किसी ब्रांच में एडमिशन दे सकता है, ठीक है। इसमें भी मैकेनिकल के एफ, मैकेनिकल में एफ डब्ल्यू की सीट्स खाली हैं, एफ डब्ल्यू की सिर्फ एक ही सीट खाली है, तो आप एफ डब्ल्यू भी भरना मत भूलिएगा। इस बार चॉइस फिलिंग बहुत सही तरीके से करिएगा, जो पिछली बार गलती करा तुमने वो मत करना। और एक बात मैं तुम्हें बताना जरूर चाहूंगा कि हमारा spot round का प्लान आ चुका है, that is just in triple nine rupees. अगर तुम्हें नहीं पता है कि स्पॉट में कैसे बैठना है, स्पॉट की चॉइस फिलिंग कैसे करनी है और स्पॉट में कैसे कॉलेज लिया जाता है, छठवें से सातवें में कैसे स्विच किया जाता है, फिजिकल रिपोर्टिंग कब होती है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, और सबसे बड़ी बात 20,000 अपने कैसे बचाएं अगर कॉलेज नहीं मिल रहा है। क्योंकि क्या हुआ कि तुमने भर दिया 20,000, इनको पहले देना पड़ता है, 20,000 तुमने पहले दे दिया रजिस्ट्रेशन के टाइम पे, बाद में पता चला कि तुम इन्होंने कोई भी ब्रांच ऐसी ब्रांच तुमने उल्टा सीधा भर दी, तुम्हें इन्फॉर्मेशन नहीं था और इन्होंने वो पकड़ा दिया, और बाद में तुम कह रहे हो नहीं नहीं मुझे ये नहीं चाहिए, तो ये लोग तुम्हारे पैसे ही वापस नहीं करते हैं। तो कैसे इन सबसे डील करना है ये सब हम तुम्हें सिखाएंगे। तुम हमारे <clears throat> ट्रिपल नाइन के बैच को ज्वाइन कर सकते हो। इसमें मेरा काउंसलर तुम्हारा आईडी पासवर्ड लेके खुद काउंसलिंग करेगा, खुद चॉइस फिलिंग करेगा। आपको कम से कम कई बार कॉल्स आएंगे हमारे साइड से कि भाई आप एक बार चॉइस फिलिंग देखिए, आप इनमें से इन लिस्ट में से बताइए कि इनमें किसमें आप इंटरेस्टेड नहीं है, उन सबको हटवाया जाएगा। फिर आपके अकॉर्डिंग पर्सनलाइज चॉइस फिलिंग करके आपको पीडीएफ भेजी जाएगी, वेरीफाई करवाया जाएगा। फिर एडमिशन मिलने पर उसके बाद का प्रोसेस हम लोग आपको सजेस्ट करते रहेंगे, कैसे पेमेंट करना है, ईच एंड एवरीथिंग। आपको टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। इवन अगर आपको कॉलेज नहीं मिलता है तो ये 20,000 आपके वापस कैसे आएंगे, इस पे भी हम काम करेंगे। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहते हो कि आप मतलब बिना किसी टेंशन के आपका सारा काम हो जाए एकदम फ्री रह के, क्योंकि हम एक व्हाट्सएप ग्रुप भी क्रिएट करते हैं, उसमें हमारे सारे काउंसलर्स भी रहते हैं। अगर आप चाहते हो कि सब कुछ फ्री होके हो जाए तो आप ट्रिपल नाइन के बैच को ज्वाइन कर लो। और आप अगर चाहते हो कि नहीं मैं खुद करना चाहता हूं, मुझे कोई वो नहीं है, तो भी आप हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पे आपको सारी की सारी गाइडेंस मिलती रहेगी, सारी की सारी वीडियोस आपको मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम, इसे देख के भी आप कर सकते हो। बट बेस्ट इज ट्रिपल नाइन वाला प्लान। उसके बाद से अगर कोई पूछे कि भैया ये बताओ <clears throat> कंप्यूटर साइंस कहीं बचा है क्या? तो हाँ भाई, कंप्यूटर साइंस बचा है नित्रा टेक्निकल कैंपस में, आराम से पांच लाख तक कंप्यूटर साइंस मिलेगा। और तुम ईडब्ल्यूएस हो तो और हाई रैंक तक मिल सकता है, क्योंकि ईडब्ल्यूएस में सीटें ज्यादा खाली हैं। नित्रा टेक्निकल कैंपस में कम से कम आठ, आई थिंक सात सीटें खाली हैं, तो नित्रा को भी तुम ज्वाइन कर सकते हो। और इसका एआई भी खाली है, ठीक है। ओपन में एआई की एआई जो सीएससी विद एआई है उसकी पंद्रह सीट्स खाली हैं। अगर आजमगढ़ की बात करें तो आरईसी आजमगढ़ में अच्छे खासे सीट्स खाली हैं, आरईसी अंबेडकर नगर में अच्छे खासे सीट्स खाली हैं, बांदा में अच्छे खासे सीट्स खाली हैं। इन सब में छह लाख तक एडमिशन होने की संभावना हो सकती है, छह लाख तक एडमिशन होने की संभावना हो सकती है। उसके बाद से सबसे ज्यादा सीट अभी इसमें, इसमें मतलब आई आई ये जो है टेक्सटाइल का यूपीटीटीआई, यूपीटीटीआई में अच्छी खासी सीट्स खाली हैं, तो you can try, all India level की सीट्स खाली हैं। तो अगर आपको केमिकल में, टेक्सटाइल में इंटरेस्ट है तो you can join this also. UPTTI को भी आप ज्वाइन कर सकते हो क्योंकि प्लेसमेंट इधर होती है। कानपुर में जितने भी केमिकल के कॉलेज, केमिकल ब्रांच वाले कॉलेजेस हैं, सब में प्लेसमेंट है क्योंकि वो इंडस्ट्रियल एरिया है, ठीक है, दैट्स इट। अच्छा, अब बात करते हैं कि भैया यूपीटीटीआई की तो इस, इस तो बात हो गया, यूनिवर्सिटी की वैकेंसी क्यों नहीं दिख रही? देखो तो यूनिवर्सिटी में जैसे तुम्हें पता है एलयू ने, एलयू का खुद का अपना अलग स्पॉट हो रहा है, सोलह को हो सके तो ये इसमें पार्टिसिपेट ना करे, तो इसमें कुछ यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करेंगी और कुछ अपना अलग से लेंगी। तो मोस्टली हो सकता है कि तुम्हें दिखे उनका वैकेंसी, हो सकता है बाद में दिखेगा या फिर नहीं दिखेगा, या फिर डायरेक्टली उसमें चॉइस फिलिंग होगा, जैसा होगा हम तुम्हें कल बता देंगे। लेकिन यूनिवर्सिटी में तुम सब पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, ये सिर्फ AKTU के एफिलिएटेड कॉलेज ही इसमें पार्टिसिपेट किए थे, लेकिन हो सकता है कि यूनिवर्सिटी, देखो यूनिवर्सिटी पे AKTU दबाव नहीं बना सकता क्योंकि यूनिवर्सिटी एक खुद का ऑटोनॉमस बॉडी है। जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं, चाहे लखनऊ यूनिवर्सिटी हो, जैसे छत्रपति साहू जी यूनिवर्सिटी, कानपुर यूनिवर्सिटी इस बार अलग हो गई AKTU से, क्यों? क्योंकि उसको अपना अलग से लेना था। तो जो यूनिवर्सिटी चाहे जब चाहे तब निकल सकती है, वो अपना अलग से ले सकती है। तो ये लोग दबाव नहीं बना सकते हैं, जैसे गवर्नमेंट जो एफिलिएटेड है उस पर दबाव बना के ये लोग मतलब ये उनके अंडर में है, तो वैसे यूनिवर्सिटीज इन, इनके अंडर में नहीं है, AKTU वालों के अंदर में, तो ये लोग अपने हिसाब से यूनिवर्सिटियां देख लेती हैं। हाँ, जो पार्टिसिपेट करना चाहेंगी ये लोग उनको पार्टिसिपेट करवाएंगे, कोई मसले वाली बात नहीं है, लेकिन जो नहीं करनी चाहेंगी वो नहीं भी करेंगी। तो ये टोटल चीज थी। अच्छा, अब बात ये आ रही है कि स्पॉट के लिए एलिजिबल कौन है, तो इस पे एक मैंने वीडियो बना रखा है हमारे ही चैनल पर कि eligibility criteria for spot round, आप उसको देखिएगा, अगर नहीं तो आप उसको डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी, आप वहां से भी देख सकते हो। उसे देखने के बाद ये देखना सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अगर तुम्हारी छह सात लाख रैंक भी हो, छह लाख रैंक भी हो और तुम्हें कोई भी ब्रांच चल जाएगा, तो मैं तो कहूंगा तुम बैठो, कहीं ना कहीं जुगाड़ तो हो ही जाएगा। AKTU में इतने सारे कॉलेजेस हैं, इसलिए that is a most beneficial for you. तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करना अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी मत चूकना।
और बाकी तो सब ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद। और मेरी किसी बात को दिल पर मत लेना यार, क्योंकि ईडब्ल्यूएस वाला ये नया नया है तो मुझे भी नहीं समझ में आया कि मतलब थोड़ा सा वो नहीं हुआ ना यार कि सबका कैटेगरी हटा के सिर्फ एक ही को कैटेगरी दिया जा रहा है, क्यों भाई ऐसा क्या है, मतलब हम लोग कौन से अछूत हो गए हैं। लेकिन इसका रीजन होगा, वैलिड रीजन तो होगा ही, तभी AKTU में काफी इतने वरिष्ठ अधिकारी लोग हैं, तो जो भी कर रहे होंगे ठीक ही कर रहे होंगे, अब मैं क्या ही कहूँ इस पर, पर ठीक है तुम अपने पॉइंट ऑफ व्यू नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि किसको क्या सही लग रहा है। अब बाकी that is just for information, इसके पीछे मेरा कोई भी एजेंडा नहीं है और ना ही मैं इसमें इन्वॉल्व होना चाहता हूँ और ना I am not interested in at all these things, but कोई इसमें मुझे मत घसीटना, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।